Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फोर। ये दोनों क्वेश्चन जो हैं पूछे गए हैं CHS के एंट्रेंस में 2019 में। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। The denominator of a fraction is four more than twice the numerator. तो एक फ्रैक्शन है, ठीक है, तो फ्रैक्शन में क्या होता है, न्यूमरेटर होता है ऊपर और नीचे होता है डिनोमिनेटर। तो कह रहा है क्या कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में यहाँ बोला है कि एक फ्रैक्शन का जो न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर है वो कुछ इस तरीके से रिलेटेड है। क्या कर रहा है, डिनोमिनेटर जो है वो of a fraction is four more than, चार ज्यादा है किससे, ट्वाइस द न्यूमरेटर से। माने न्यूमरेटर का यदि दोगुना करेंगे तो फोर ज्यादा होगा क्या, डिनोमिनेटर। तो पहले आप न्यूमरेटर को मान लीजिए एक्स, इसको मान लीजिए एक्स। यदि आप न्यूमरेटर को मानेंगे एक्स, मतलब ऊपर वाला एक्स मानेंगे, तो नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आएगा डिनोमिनेटर और वो आएगा क्या, four more than, four more than मतलब four plus twice the numerator, twice the numerator. Numerator क्या है, न्यूमरेटर मैंने माना है क्या, एक्स। तो ये बन गया एक फ्रैक्शन, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि when both the numerator and denominator are decreased by six, मतलब कि न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को डिक्रीज कर देते हैं यदि सिक्स से, मतलब कि अभी कर लेते हैं हम, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, x में से सिक्स माइनस करेंगे और फोर प्लस टू एक्स में से भी, फोर प्लस टू एक्स में से भी हम माइनस कर लेंगे सिक्स। दोनों में से सिक्स माइनस करने पर क्या हो रहा है, देन द डिनोमिनेटर, तब ये माइनस करने पर जो डिनोमिनेटर होगा ये, ठीक है, मतलब कि हम फिर से लिख लेते हैं इसको, four plus two x minus six, यही आपका है डिनोमिनेटर, मतलब सिक्स माइनस करने के बाद डिनोमिनेटर ही बना ना। अब ये जो डिनोमिनेटर है बिकम्स, माने कि हो जाता है, माने इक्वल हो जाता है कितना, ट्वेल्व टाइम्स, बारह गुना, माने कि बारह से मल्टीप्लाई करेंगे द न्यूमरेटर. न्यूमरेटर क्या है आपका, एक्स माइनस सिक्स, तो लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे एक्स माइनस सिक्स। तो ये बन गया हमारा इक्वेशन। इसको सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे और फिर यहाँ पुट कर देंगे तो हमारा फ्रैक्शन मिल जाएगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए फोर और माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, minus two plus two x equal to, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए ट्वेल्व से, तो ट्वेल्व इंटू एक्स कितना हो जाएगा, twelve x minus twelve six जा सेवेंटी टू। अब ये ट्वेल्व एक्स को लेफ्ट में लाइए तो मिलेगा आपको two x minus twelve x equal to, यहाँ पे माइनस सेवेंटी टू है और टू जाएगा राइट हैंड साइड में तो प्लस टू हो जाएगा, है कि नहीं। तो two x minus twelve x कितना हो जाएगा, minus ten x equal to, यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस सेवेंटी, यहाँ से एक्स बराबर क्या आ जाएगा, minus seventy upon minus ten, sorry यहाँ हो जाएगा माइनस टेन, तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया और ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, मिल गया सेवन, मतलब एक्स की वैल्यू मिल गई सेवन। तो हमारा फ्रैक्शन क्या होगा, यहाँ से निकलेगा, एक्स की वैल्यू क्या है सेवन है, सेवन अपान ये हो गया four plus two into seven, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे बताइए, सेवन अपान हो जाएगा फोर टू जा एट और एट सेवन कितना हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा, सॉरी फोर्टीन और सॉरी यहाँ एट सेवन जा सेवन टू जा फोर्टीन होगा, फोर्टीन फोर एटीन होगा, मतलब कि सेवन अपान एटीन आएगा, मतलब कि फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट है, सेवन अपान एटीन। ओके, समझ में आ गया होगा आपको। चलते हैं अब फोर्थ क्वेश्चन पर, और यहाँ पर देखिए ये एज प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला है कि टेन इयर्स एगो, दस साल पहले फादर वाज, फादर जो, जो था वो ट्वेल्व टाइम्स, बारह गुना बड़ा था, as old as his son, माने जितना उसका सन था उससे बारह गुना ज्यादा बड़ा था फादर दस साल पहले, मतलब प्रेजेंट चल रहा है इस समय, ठीक है, इस समय चल रहा है प्रेजेंट, प्रेजेंट के दस साल पहले जो है ऐसा था। अब बोल रहा है कि आफ्टर टेन ईयर्स, मतलब कि प्रेजेंट से दस साल बाद, ठीक है, प्रेजेंट से दस साल बाद फादर विल बी ट्वाइस, दोगुना हो जाएगा as old as his son, जितना उसका सन है उसके दोगुना हो जाएगा दस साल बाद। तो बोल रहा है then the present age of father is, तो पूछा है कि फादर का प्रेजेंट एज क्या होगा। तो यहाँ पर समय को ध्यान बहुत ज्यादा रखना पड़ता है। तो हम यहाँ पर देखिए एक बना रहे हैं डायग्राम, और यहाँ पे मान लेते हैं कि ये प्रेजेंट है। अब प्रेजेंट के लेफ्ट साइड में हम डिनोट करते हैं पास्ट, ठीक है, यहाँ पे है ये पास्ट और ये टेन इयर्स पास्ट है। टेन इयर्स हम क्या करेंगे, लेफ्ट में जाएंगे तो जगह पास्ट आएगा, ठीक है, क्योंकि दस साल पहले ये बोला है, फिर यहाँ बोला है आफ्टर टेन इयर्स, दस साल बाद बोला है, तो प्रेजेंट के जब दस साल बाद जाएंगे, मतलब कि ten years hence, ten years जब फ्यूचर में जाएंगे तब जाकर मिलेगा आपको फ्यूचर। तो अब किसमें मानेंगे एक्स, ठीक है, तो जो यहाँ पर पहली बार यहाँ बोल रहा है ना उसी के अकॉर्डिंग हम मानेंगे, जो ही मानना होगा। यहाँ बोला है टेन इयर्स एगो, दस साल पहले father was twelve times as old as his son, इसका मतलब कि दस साल पहले मतलब क्या, पास्ट में, तो पास्ट में यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है, तो पास्ट में ही मान लेंगे एक्स और वाई, तो सन का मान लेंगे यहीं पर एक्स। मान लीजिए पास्ट में सन का जो एज है वो कितना है, एक्स है, एक्स ईयर्स। तो इसी समय पास्ट में ही फादर का कितना हो जाएगा बताइए, फादर का भी निकाल लेंगे। तो फादर इसमें बोला है कि कितना है, ट्वेल्व टाइम्स है, इसका मतलब कि ये एक्स है सन का, तो इसमें हो जाएगा ट्वेल्व एक्स। और ये कब निकला है, पास्ट में, मतलब ten years past, ten years ago. अब क्या बोल रहा है देखिए, अब आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कि आफ्टर टेन ईयर्स, अब दस साल बाद, मतलब कि अब इसमें दिया हुआ है कंडीशन, फ्यूचर में, फ्यूचर में दिया हुआ है सन कितना है, सन का अभी नहीं पता, हमें यहाँ से निकाल सकते हैं। देखिए ये बताइए, प्रेजेंट यहाँ है और दस साल पहले आपका एक्स ईयर है, आपकी उम्र एक्स साल है, तो प्रेजेंट में कितना रहेगा बताइए? प्रेजेंट में एक्स प्लस टेन रहेगा, मतलब कि हम इसमें दस ऐड करेंगे तभी तो प्रेजेंट में आएगा। यदि दस साल पहले एक्स ईयर्स के थे, मतलब मान लीजिए कि आपको मैं बोलूं कि आप जो है दस साल पहले दस टेन ईयर्स के थे, तो दस साल बाद कितना होंगे, ट्वेंटी ईयर्स होंगे, दस जोड़ना पड़ेगा ना। वैसे यहाँ पे जोड़ करके हम ला देंगे प्रेजेंट में। अब ये एक्स प्लस टेन क्या हो जाएगा, सन का एज हो जाएगा प्रेजेंट में। अब हम चाहते हैं फ्यूचर में लाना, तो सन का एज कितना हो जाएगा फ्यूचर में, हमें और टेन जोड़ना पड़ेगा क्योंकि दस साल बाद और लाना है तो दस और जोड़ना पड़ेगा इसमें, मतलब कि ये हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी। तो ये हो जाएगा सन का एज किसमें, फ्यूचर में, ठीक है। और फादर का एज कितना हो जाएगा फ्यूचर में, देखिए फादर का भी बढ़ाते हैं, यहाँ पर जैसे सन को किए थे हम लोग वैसे ही फादर का भी जाते हैं। यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व एक्स प्लस टेन हो जाएगा प्रेजेंट में, और फ्यूचर में हो जाएगा फादर का, फादर का हो जाएगा कितना, twelve x plus ten plus ten, मतलब ट्वेंटी कर देंगे एक ही बार, यहाँ पे ट्वेंटी कर देते हैं। ये ट्वेल्व एक्स प्लस ट्वेंटी इतना ईयर्स। ये बात समझ में आ रही है? सन और फादर की हम जो है फ्यूचर में एज निकाल लिए हैं। अब जब यही मेन निकालना आपको है, क्योंकि यहाँ पर रिलेशन दिया हुआ है, क्या बोला है कि आफ्टर टेन ईयर्स, मतलब कि फ्यूचर में क्या हो रहा है, father will be twice, father जो है दोगुना होगा अपने सन के, मतलब फादर की जो एज है ये वाली, ये जो एज है ट्वेल्व एक्स प्लस ट्वेंटी, ये इक्वल होगी दोगुना करने पर किसके, अपने सन के, मतलब ये है सन का एज एक्स प्लस ट्वेंटी, मतलब ये बन गया हमारा इक्वेशन, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, तो मिलेगा हमें twelve x plus twenty equal to, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए तो मिलेगा आपको ट्वेल्व टू एक्स प्लस ये हो जाएगा आपका फोर्टी, ठीक है। अब यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं, तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर उठा लेते हैं, ओके। तो यहाँ पर होगा, तो ये यहाँ पर एक्स एक्स को एक साथ करते हैं तो ये मिलेगा twelve x minus two x equal to twenty को ले जाइए राइट साइड में तो मिलेगा फोर्टी माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ मिल जाएगा कितना टेन एक्स इक्वल टू, यहाँ मिल जाएगा क्या forty minus twenty means twenty, it implies यहाँ मिल जाएगा एक्स बराबर टू, टेन से डिवाइड करेंगे तो टू मिल गया। एक्स क्या है, आ, सन का एज है पास्ट में, ठीक है। हमको निकालना क्या है, प्रेजेंट में निकालना है, तो प्रेजेंट में जो सन का एज हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, लेकिन हमें निकालना है फादर का, फादर का यही है प्रेजेंट एज, प्रेजेंट देखिए था यहाँ, यहाँ लिखे हैं प्रेजेंट, ठीक है ना। तो प्रेजेंट का हो जाएगा फादर का twelve into two plus ten, मतलब कि ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में टेन ऐड करेंगे कितना आ जाएगा थर्टी फोर ईयर्स, मतलब फादर का जो प्रेजेंट एज है वो है थर्टी फोर ईयर्स, तो थर्टी फोर मतलब कि फर्स्ट वाला इसमें करेक्ट है।
तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे निकाला गया ये, और ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके कर लीजिए और बिल्कुल माइंड को फ्रेश रखिए और बहुत ज़्यादा मेहनत करिए ताकि आप इस एंट्रेंस को निकाल पाएँ। तो लाइक कर दीजिए, जरूर लाइक करिएगा और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों को ताकि वो लोग भी देखें। Thank you so much, bye.